Brief review of Cartesian system of rectangular coordinates. हम बात कर रहे हैं कार्टेशियन coordinate system की। कार्टेशियन coordinate system होता क्या है? कार्टेशियन coordinate system, इसको कार्टेशियन में ऐसे लिखते हैं C A R T E S I A N, Cartesian coordinate system. ये है रेक्टेंगुलर कोऑर्डिनेट एक्सिस या कहें कार्टेशियन कोऑर्डिनेट्स। कैसे बनता है? इसमें हम अज्यूम करते हैं कि एक प्लेन, एक प्लेन है, इसको हमने इस तरीके से एक प्लेन पेपर पे दो परपेंडिकुलर लाइन बनाई। ये जो परपेंडिकुलर लाइन है इसका मतलब ये सारे जो एंगल्स हैं, ये एंगल, ये एंगल, ये एंगल और ये एंगल सारे 90 डिग्री हैं। इसके अलावा जो हॉरिजॉन्टल लाइन दिख रही है आपको, हम इसको कहते हैं एक्स एक्सिस। क्या कहते हैं? X axis. इसको हम अगर एक्स माने और इसको ओरिजिन माने तो इसको एक्स डैश कहेंगे। इसी तरीके से जो ये, अच्छा, एंड में हम सबको एरो देते हैं, एरो से बनाते हैं। यहाँ पर हम जाएंगे, इसको वाई कहेंगे और इसको वाई डैश कहेंगे। तो जो भी आप दाएं तरफ चलेंगे आप पॉजिटिव कहेंगे, यानी कि एक्स दाएं तरफ जा रहे हैं तो एक्स पॉजिटिव, बाएं तरफ जाएंगे तो आप एक्स नेगेटिव, यहाँ पर एक्स नेगेटिव हो जाएगा या एक्स पॉजिटिव रहेगा। इसी तरीके से आप ऊपर की तरफ जाएंगे तो वाई पॉजिटिव रहेगा, जब आप नीचे की तरफ जाएंगे तो वाई नीचे रहेगा, मतलब नेगेटिव रहेगा। इसमें करते हम क्या है, क्या नेगेटिव रहेगा, हम इसको एक प्रॉपर स्केल, जो आपकी मर्जी हो, जिस हिसाब से आपके पास सवाल हो या फिर एक मेजरमेंट लेने की व्यवस्था हो, आप इसको एक प्रॉपर मेजरमेंट के हिसाब से डिवाइड करते हैं। जैसे मान लीजिए मैंने ये डिस्टेंस को वन मान लिया, तो इतना ही डिस्टेंस मैं टू लूंगा, इतना ही डिस्टेंस मैं थ्री लूंगा, ऐसे करते करते चले जाएंगे। यहाँ पर जैसे ही हम आएंगे, जैसे मैंने कहा बाएं हाथ पे आएंगे तो ये नेगेटिव हो जाएगा, नेगेटिव वन, ये हो जाएगा नेगेटिव टू, नेगेटिव थ्री। ये जो डिस्टेंस है यहाँ से यहाँ तक का, वो यहाँ से यहाँ तक का डिस्टेंस दोनों बराबर होगा, ठीक। मतलब यहाँ से दो से तीन का जो डिस्टेंस है वही माइनस दो से माइनस तीन के बीच में, इनके दरमियान ये डिस्टेंस रहेगा। इस तरीके से आप जब ऊपर जाएंगे y में तो यहाँ प्लस वन, यहाँ plus two, plus three, distance भी सेम रहेगा, यही मेजरमेंट रहेगा। और फिर नीचे आएंगे तो माइनस वन, माइनस टू और माइनस थ्री। इसे हम कहते हैं कार्टेशियन coordinate system. अच्छा, एक और चीज बता दूं आपको कि अगर हमने कोई एक पॉइंट लिया यहाँ पर ऐसा P comma P का x comma y, तो अगर आप एक लाइन ड्रॉ करें जो पैरेलल हो y axis के, ऐसे ड्रॉप होगी वो, एक लाइन ड्रॉ करें जो पैरेलल हो y axis के, तो ये y axis है, ये एक, एक लाइन हमने y axis, ये y axis के पैरेलल है और ये जो लाइन है ये x axis के पैरेलल है। तो y axis और x, y axis और x axis के पैरेलल जब हम लाइन बनाएंगे तो ये जो x y है ये है क्या, ये डिस्टेंस, ये दूरी है y axis से, ये परपेंडिकुलर है, ये परपेंडिकुलर है। इसका मतलब जो x, x है इस ये जो पॉइंट एक्स दिख रहा है ये दूरी है आपकी वाई एक्सिस से, और जो वाई डिस्टेंस दिख रहा है वो आपकी दूरी है एक्स एक्सिस से। तो ये एक्स इतना चले, या इसको इस तरीके से कह सकते हैं, आपकी स्टार्टिंग पॉइंट आप इतना चले फिर यूं बढ़ गए, तो ये आपका जो पॉइंट मिला ये एक्स हो गया, ये वाई हो गया, राइट। और डिस्टेंस कितना चले आप ओरिजिन से, under root x square plus y square. फिर यहां तक हो गया आपका। ये जो है इस यहां पर आपने देखा कि जब हमने पी पॉइंट एक्स वाई बनाया तो यहां पर निकालने के लिए हमने एक रेक्टेंगुलर बनाया, इसी को हम कहते हैं रेक्टेंगुलर कार्टेशियन coordinate system. जब एक पॉइंट को, जैसे मान लीजिए मैं यहां पॉइंट चाहता हूं, तो हम क्या करेंगे, ऐसे एक लाइन ड्रॉ करेंगे वाई एक्सिस के पैरेलल, ऐसे एक लाइन ड्रॉ करेंगे एक्स एक्सिस के पैरेलल। ये जो लाइन की लेंथ होगी वो और ये जो लाइन की लेंथ होगी यही इसके एक्स और वाई कोऑर्डिनेट्स होंगे। इसका मतलब यह है कि एक रेक्टेंगल बना रहा है, इसी को हम रेक्टेंगुलर कार्टेशियन coordinate system कहते हैं। अब जो हमने ये चार कोऑर्डिनेट, ये चार हमने एक पीस ऑफ पेपर को चार भाग में डिवाइड किया, या कहें एक प्लेन को हमने चार भागों में डिवाइड किया, इनको हम कहते हैं क्वाड्रेंट्स। क्वाड्रेंट्स, इस क्वाड का मतलब होता है चार, इसके आगे रेंट्स लगा दीजिए, ये हो गए चार क्वाड्रेंट्स। यहां पर x ग्रेटर देन जीरो होता है, y ग्रेटर देन जीरो होता है। यानी अगर मैं आपको पहले ये बता दूं, यहां पर ये फर्स्ट क्वाड्रेंट कहते हैं इसको, ये सेकंड क्वाड्रेंट है, ये थर्ड क्वाड्रेंट है, ये फोर्थ क्वाड्रेंट है। यहाँ x ग्रेटर देन जीरो होता है, y ग्रेटर देन जीरो होता है। यहाँ x लेस देन जीरो होता है, y ग्रेटर देन जीरो होता है। यहाँ x लेस देन जीरो होता है, y लेस देन जीरो होता है। यहाँ x ग्रेटर देन जीरो होता है, y लेस देन जीरो होता है। ओरिजिन ये है आपका। और अगर आप मैं, मैं से कहूँ माइनस थ्री और दो माइनस दो निकाल के दिखाइए कहाँ है, ये x है, ये लेस देन जीरो है, y लेस देन जीरो है। देखिए x less than zero, y zero, y less than zero कहाँ है, यहाँ पर है। मतलब ये जो पॉइंट है ये आपका थर्ड क्वाड्रेंट में बिलोंग करता है। अब हम बात कर रहे हैं डिस्टेंस बिटवीन टू पॉइंट्स। आपको दो पॉइंट्स के बीच में दूरी चाहिए तो उसके लिए हम क्या करते हैं, फिर से आप आ जाइए यहाँ कार्टेशियन coordinate system में। मान लीजिए आपको इस पॉइंट और इस पॉइंट में दूरी चाहिए, जैसे ये P है, ये Q है, और P को आप कहते हैं कि ये x1 y1 है, और PQ को आप कहते हैं ये x2 और y2 है। इसका मतलब क्या हुआ, अगर आप इसको इस तरीके से बना दें, ये पैरेलल लाइन जो अभी मैंने आपको सिखाया, ऐसे ऐसे करके आप x y, x one y one को बता दें, तो आपको बेसिकली ये डिस्टेंस निकालना है। ये डिस्टेंस कैसे निकल के आएगा, ये डिस्टेंस और ये डिस्टेंस का स्क्वायर कर दे, क्योंकि ये ट्रायंगल बन रहा है। अगर मैं पी क्यू इसको आर कर दूं तो ये पी क्यू आर है, ट्रायंगल पी क्यू स्क्वायर बराबर होगा P R square plus R Q square. लेकिन ये, ये आर क्यू है क्या, यहां से आ तक, यहां से आ तक दूरी है एक्स टू, यहां से आ तक दूरी है एक्स वन, तो ये दूरी कितनी हुई, x two minus x one.
यहां से यहां तक दूरी है आपकी वाई वाई वन और यहां से यहां तक दूरी है आपकी वाई टू इतनी, तो आपका ये डिस्टेंस कितनी हुई y one minus y two, ठीक। तो आप कैसे करेंगे इसको, इसको आप लिखेंगे जो डिस्टेंस होगा, यानी कि आप यहां पर करेंगे तो बेसिकली क्या आएगा, x two minus x one या x two x one minus x two या y one minus y two या y two minus y one का होल स्क्वायर। यानी डिस्टेंस हो गया x two minus x one का whole square plus y two minus y one का होल स्क्वायर, ये होता है आपका डी स्क्वायर। चाहे डी निकालना है तो आप यहां पर रूट कर दीजिए पूरा, ये आपका दो पॉइंट के बीच में डिस्टेंस बन जाएगा। यानी आपने कहा डिस्टेंस ऑफ एब्सिसा और डिस्टेंस ऑफ ऑर्डिनेट्स, ठीक। अब इसमें कई चीजें आएंगी, जैसे अगर आपके आपके पास स्क्वायर है, अगर आपको प्रूव करना है कि एक फिगर आपका स्क्वायर है तो इसके लिए क्या करेंगे, आप प्रूव करेंगे कि चार साइड्स इसकी इक्वल है, चारों साइड इक्वल है और इसके डायगोनल्स भी इक्वल है। अगर आपको प्रूव करना है कि रोम्बस है तब आप क्या करेंगे, रोम्बस के लिए आपको प्रूव करना पड़ेगा कि चारों जो साइड्स हैं वो इक्वल है, बस इसी से काम चल जाएगा। अगर आपके पास रेक्टेंगल प्रूव करना है, कोई ऐसा फिगर है जो बताना है कि भाई ये रेक्टेंगल है, तब आप क्या करेंगे, आप जो अपोजिट साइड्स है, यानी कि जो अब ऐसा फिगर है ना, तो जो अपोजिट साइड्स है वो अपोजिट साइड्स आपको इक्वल बताने हैं और जो डायगोनल्स हैं वो आपको इक्वल बतानी है, डायगोनल इक्वल बतानी है। पैरेललोग्राम की बात करेंगे, पैरेललोग्राम इसको इसको आप ऐसे लिख सकते हैं, पैरे पैरेललोग्राम। तो पैरेललोग्राम है तो क्या करेंगे, इसमें क्या करेंगे, अपोजिट साइड्स आप इक्वल कर देंगे, अपोजिट साइड जो है वो इक्वल बता देंगे तो काम चल जाएगा आपका। अगर पैरेललोग्राम है लेकिन रेक्टेंगल नहीं है, रेक्टेंगल नहीं है, तब आप क्या करेंगे, आपको प्रूव करना पड़ेगा कि जो अपोजिट साइड्स है वो इक्वल है लेकिन डायगोनल्स इक्वल नहीं है, डायगोनल्स इक्वल नहीं है। अगर रोम्बस है, रोम्बस और स्क्वायर नहीं है, ये प्रूव करना है कि रोम्बस है स्क्वायर नहीं है, तो आप क्या करेंगे, सारे जितने भी ऑल साइड्स, ऑल साइड्स ये आपको इक्वल बताने हैं और डायगोनल्स जो है वो अनइक्वल बतानी है, तब आपका काम चल पाएगा। एक और चीज़ बताता हूं कि तीन अगर पॉइंट्स है कोलिनियर, अगर तीन पॉइंट्स है कोलिनियर, कोलिनियर का मतलब होता है कि कोलिनियर, लीनियर मतलब होता है स्ट्रेट, तो कोलिनियर मतलब तीनों एक ही लाइन में है। अगर ये तीनों पॉइंट एक ही लाइन में है तो इसकी दूरी इन दोनों की दूरी प्लस इन दोनों की दूरी इन दोनों के बराबर होनी चाहिए। यानी कोई भी दो पेयर आप ले लीजिए, पहले तो हर दो पेयर के बीच में डिस्टेंस निकाल लीजिए, दो के का सम तीसरे के बराबर होगा, इसको हम कोलिनियर कहेंगे।
इसके अलावा जो अलग दूसरी चीज़ आती है जो इंपॉर्टेंट आएगी इसमें, वो है area of triangle. Area of triangle, इसके लिए हमारे पास एक सीधा फॉर्मूला है। अगर आप कहें यह है X one Y one Z one, ये X, sorry X one Y one, X three D नहीं है, टू डी है, एक्स टू वाई टू, ये है एक्स थ्री वाई थ्री। मान लीजिए ये ए है, ये बी है, ये सी है। अब देखिएगा ये ए बी सी लेने का भी तरीका समझिएगा, क्योंकि इसमें एरिया जो है पॉजिटिव और नेगेटिव होगा, क्लॉकवाइज एंटी क्लॉकवाइज। पहले मैं आपको पहले एरिया समझा देता हूँ। एरिया जो होता है उसका फॉर्मूला है हाफ और determinant X one X two X three, इस तरीके से Y one Y two Y three और वन वन वन। अब अगर आप डिटर्मिनेंट से विदित नहीं है, आपको नहीं पता, तो इसका मैं फॉर्मूला लिख देता हूँ। जब इसको ओपन करते हैं तो क्या मिलता है, ओपन करते तो आपको मिलता है half X one Y two minus Y three plus X two Y three minus Y one और plus X three Y one minus Y two. ये फॉर्मूला याद रहेगा, ये फॉर्मूला है एरिया ऑफ ट्रायंगल का। अगर आप एंटी क्लॉकवाइज लेके चल रहे हैं, ये जो पॉइंट्स है ना, बी सी, पहले ये पॉइंट लिया, फिर ये पॉइंट लिया, ये पॉइंट लिया, यानी इस डायरेक्शन में चल रहे हैं तो एरिया पॉजिटिव आएगा। अगर आप पहले बी ले रहे हैं, फिर ए ले रहे हैं, सी ले रहे हैं, ऐसे चलेंगे तो एरिया आपका नेगेटिव आएगा, ये ध्यान रखिएगा आप। इसके अलावा एक और चीज़ है, एरिया ऑफ अ ट्रायंगल। अगर मैं आपसे कहूँ कि तीन पॉइंट है मेरे और वो एक ही लाइन में है, तो इनका एरिया कितना होगा? ये तो ट्रायंगल बना ही नहीं रहे ना, ट्रायंगल तो ऐसे बनता है तीन पॉइंट से, ये तो ट्रायंगल बना ही नहीं रहे रहे। इसका मतलब अगर आपके तीन पॉइंट कोलिनियर है तो आपको करना क्या है, इसका एक्स वन वाई वन, इसका एक्स टू वाई टू, इसका एक्स थ्री वाई थ्री यहाँ पर रख देना है और इसको जीरो कर देना है। Area of a triangle zero होगा, यानी कि एक कोलिनियरिटी की कंडीशन है कि तीन पॉइंट अगर आपके पास है तो एरिया निकालिए, उसको जीरो कर दीजिए। एरिया जो जीरो होगा वो आपका क्या होगा, वो बताएगा कि तीनों पॉइंट जो है आपके कोलिनियर है। ध्यान रखिएगा ये चीज़। जो अगली चीज़ आती है वो है सेक्शन फॉर्मूला। इसमें यह होता है कि मान लीजिए आपके पास जैसे एक लाइन है, ये पॉइंट आप ए कह रहे हैं, ये पॉइंट आप बी कह रहे हैं, यानी कि ये एक्स वन वाई वन है और ये आपका एक्स टू वाई टू है। अब बीच में कोई एक पॉइंट है, मान लीजिए यहां पर, इसको पी पॉइंट कह रहे हैं और ये एक्स वाई है और एक्स वाई निकालना है, तो एक्स वाई कैसे निकलेगा? ये मान लीजिए इसको डिवाइड करता है M is to N ratio में, तो एक्स निकालने का की जो प्रक्रिया है वो है आपकी x equals M X two plus N X one by M plus N, और इसमें वाई आएगा आपका M Y two plus N Y one by M plus N, ऐसे निकल के आएगा ये। ये इंटरनल डिवीजन कहते हैं। कभी कभी ऐसा होता है कि आपके पास ये ए और बी पॉइंट है और यहाँ पर जो पॉइंट है वो पी यहाँ पर है, बाहर पॉइंट है, और ये एम इस टू एन में डिवाइड कर रहा है इसको। तब आप क्या करते हैं, इसके लिए आप यहाँ पर माइनस माइनस कर देंगे, यहाँ माइनस माइनस कर देंगे, पॉइंट इसी तरीके से निकाला जाएगा। मतलब M X two minus N X one by M minus N और M Y two minus N Y one by M minus N, इस तरीके से इसको निकालेंगे आप।
फिर इसके बाद एक और चीज़ आती है जो हमने, हमारे पास कई बार आएगी, जिसे हम कहते हैं लोकस। अब लोकस क्या होता है? लोकस सबसे अच्छा एग्जाम्पल है इसका सर्कल। अगर आप यहाँ पर मान लीजिए एक बल्ली गाड़े, लकड़ी गाड़े और एक घोड़े को बांध दें इससे, तो अब इसकी दूरी इतनी है, वो कितना ग्रेजिंग कर सकता है, इतना एरिया ग्रेजिंग कर सकता है, और कितनी दूरी तक जा सकता है, वो एक सर्कल ही तक जा सकता है। इसी को हम लोकस कहते हैं। यानी लोकस मतलब होता है the curve described by a point which moves under given condition और conditions is called locus. Locus मतलब होता है कि अगर आपने कोई कंडीशन डिसाइड कर ली, उस कंडीशन के हिसाब से ही वो पॉइंट मूव करेगा। तो अगर मान लीजिए इस तरीके से मूव करता है तो हम उसको कुछ कहेंगे, ऐसे करके मूव करता है तो कुछ कहेंगे, और अगर ऐसे करके मूव करता है तो हम इसको सर्कल कहने लगेंगे। इस तरीके से मूव करने लगेगा तो हम इसको इलिप्स कहने लगेंगे। ऐसे अलग अलग लोकस बनेंगे। तो उसमें करना क्या होता है, सबसे पहले हम क्या करते हैं कि जो पहली कंडीशन होती है, इसको सॉल्व करने का तरीका बता रहा हूँ। ऐसे जब आपके प्रॉब्लम प्रॉब्लम आएगी equation to the locus of a point, इसका मतलब the equation to the locus of a point is the relation which is satisfied by the coordinates of every point on the locus of the point. Locus पे हर पॉइंट इस इक्वेशन को सेटिस्फाई करना चाहिए। वो इक्वेशन कैसे निकालेंगे? सबसे पहले मानिए कि जो कोऑर्डिनेट्स किसी पॉइंट के हम उसको एच और के मान लेंगे, जिसका लोकस हमें निकालना है। दूसरी स्टेप में हम क्या कहेंगे कि एक गिवन कंडीशन जो मैथमेटिकल फॉर्म में एच और के के हिसाब से लिखेंगे। मैं इसका एग्जांपल लूंगा, इसको समझाऊंगा अभी आपको। पहले आपको बता दूं इसकी तकनीक क्या है। तीसरी चीज़ जो होगी, आपको ये जो वेरिएबल्स हैं, जितने वेरिएबल्स हैं इनको हटाना पड़ेगा, एलिमिनेट करना पड़ेगा। फिर आपके पास चौथी चीज़ जो आएगी, एच को आप रिप्लेस कर दीजिए एक्स से और के को रिप्लेस कर दीजिए वाई से। यही तरीका है। तो मैं आपका एक इसका एग्जाम्पल लूंगा ताकि आप ये समझ जाएं कि मैं चर्चा किस बात की कर रहा हूं। क्वेश्चन कुछ इस तरीके से है। क्वेश्चन कहता है कि find the locus of a point so that the join of minus five one and three two subtend a right angle at the moving point. यानी एक ऐसा पॉइंट है जो इस तरीके से मूव कर रहा है कि एक ये पॉइंट है और एक ये पॉइंट है। जब भी आप इसको ज्वाइन करें, मतलब ये पॉइंट इधर भी आएगा तो भी अगर आप इसको इस तरीके से ज्वाइन करें, ये 90 डिग्री होगा, ये 90 डिग्री होगा। इस तरीके से ये ये पॉइंट का लोकस निकालना है। कहने का मतलब ये है कि आपके पास ये पॉइंट क्या है, हमको सवाल में दिया है ये माइनस फाइव वन है, ये पॉइंट दिया जो दिया हुआ है ये दिया है आपका थ्री टू, और जो एक पॉइंट ऐसा मूव कर रहा है जो ऐसा मूव करेगा, जब भी इसका डिस्टेंस यहाँ से यहाँ तक ले या फिर इसका एंगल बनाए तो ये 90 डिग्री बनेगा, subtend a right angle at the moving point. तो ये 90 डिग्री है। अब इसको मैं इस तरीके से बनाता हूँ, ये पॉइंट है एक, ये पॉइंट है एक, ये पॉइंट, और ये एक सवाल में दिया गया है कि ये 90 डिग्री है। तो आपके पास ये हो गया माइनस फाइव वन, ये हो गया फाइव थ्री और टू, तो थ्री टू और माइनस फाइव और वन। अब आप क्या करते हैं, इसके लिए ये जो पॉइंट है P, इसको H और K मानते हैं। अब देखें आप, क्योंकि इसका डिस्टेंस और इसका डिस्टेंस ये दोनों जो है, या कहें कि इनका जो एंगल है 90 डिग्री है, तो एक इसको जोड़ देते हैं तो एक राइट एंगल ट्रायंगल बन गया, मतलब दिस, इसका स्क्वायर इसका स्क्वायर बराबर इसका स्क्वायर, है ना। अगर मैं इसको पॉइंट को कहूं कि भाई ये हमारा पी पॉइंट है, ये ए हो गया, ये बी हो गया, तो P A square plus P B square बराबर ए बी स्क्वायर हो गया। इसका मतलब मैं अगर इसका डिस्टेंस लूँ, इनका डिस्टेंस ले रहे हैं, ये होगा three minus of minus five हो जाएगा three plus five whole square plus two minus one का होल स्क्वायर, ये बराबर होगा, इसका डिस्टेंस लेंगे आप, इसका मतलब है h minus of minus five तो एच प्लस फाइव हो जाएगा, प्लस अब k minus one, k minus one का होल स्क्वायर प्लस ये इसका डिस्टेंस हो गया। अब ये वाला डिस्टेंस लेंगे, ये कितना होगा एच माइनस थ्री का होल स्क्वायर, ये distance formula हम ऑलरेडी देख चुके हैं ना। अब इसको सॉल्व करेंगे तो आपका आएगा h square plus k square plus two h minus three k minus thirteen equals to zero. आखिर में क्या करना है, एच और के को आप रिप्लेस कर दीजिए किससे, एक्स और वाई से, तो ये हो जाएगा x square plus y square plus two x minus three y minus thirteen equal to zero. ये आपका लोकस निकल जाएगा। तो ये तरीका होता है लोकस निकालने का। हम्म? अब हम बात कर रहे हैं shifting of origin. Shifting of origin, shifting of origin में क्या करते हैं कि अगर आपके पास एक ओरिजिन है नॉर्मल, यानी कि आपके पास एक कार्टेशियन coordinate system है और आप इस कार्टेशियन coordinate system में जो ओरिजिन है ये ओ, इसको आप कहीं ओ डैश पे शिफ्ट करते हैं तो ये ओ डैश और ओ में क्या रिलेशन होगा। यानी अब मैं ये जो इसको खिसका रहा हूं, उठा के यहां रख रहा हूं, तो अल्टीमेटली अब मेरी जो ओरिजिन है, सिस्टम है, मतलब मेरा जो कार्टेशियन coordinate system होगा वो इसके हिसाब से चलेगा। मैंने इसको यहां से यहां शिफ्ट कर दिया, यहां से यहां शिफ्ट कर दिया, तो इसकी तकनीक क्या है, कैसे करेंगे। इसके लिए हम मान के चलते हैं कि हम मान लीजिए एक पॉइंट यहां पर है x कॉमा वाई, ये एक्स कॉमा वाई है, ठीक, एक्स कॉमा वाई है, इसका मतलब यहां से एक्स कॉमा वाई का मतलब क्या होता है, यहां से यहां तक इसकी दूरी है एक्स और यहां से यहां तक इसकी दूरी है वाई। ये जीरो जीरो था, मान लीजिए हम ये एच और के पे आ गए, नई ओरिजिन है जो हमारी एच के है, तो अब अब एच के के रिस्पेक्ट में एक्स वाई क्या होगा, इस एच के का मतलब क्या है, यहां से यहां तक दूरी है एच, मतलब एक्स कोऑर्डिनेट ये हमने एच लिया है, और यहां से यहां तक दूरी है आपकी, यहां से यहां तक तो एच हो गया, और यहां से यहां तक दूरी कितनी हो गई आपकी के, ठीक। अब ये जो आप बोल रहे हैं कि भाई हम एच के पे आ गए, यहां से यहां तक दूरी, अब ये नया coordinate system आ गया, नए coordinate system के हिसाब से पुराने coordinate system जो ओल्ड coordinate system था उसके हिसाब से ये जो पॉइंट है एक्स और वाई है। मान लीजिए कि नया coordinate system के हिसाब से इस ये जो पॉइंट है वो एक्स और वाई है, कैपिटल वाई। अब इस coordinate system के हिसाब से, अब नया coordinate system के हिसाब से ये कितना होगा, एक्स कितना होगा, ये होगा, ये होगा, तो ये एक्स हो गया आपका। और नए coordinate system, अभी इस पुराने coordinate system को भूल जाइए, ये जो लाइन मैंने पहले बनाई थी इसको भूल जाइए, आप इसी को देखिए बस। यानी मैं केवल ये डॉटेड को देखने के लिए बोल रहा हूँ, और यहाँ पर आप ये जो डॉटेड है और यहाँ पर आपका पॉइंट है, तो मैं कह रहा हूँ ये एक्स और वाई नए coordinate system के हिसाब से, तो ये कितना है, यहाँ से यहाँ तक कैपिटल एक्स हो गया और यहाँ से यहाँ तक कैपिटल वाई हो गया। तो इसको मैंने कहा यहाँ से यहाँ तक कैपिटल वाई हो गया, यहाँ से यहाँ तक कैपिटल एक्स हो गया। अब आप देखिए एक रिलेशनशिप बन रही है ना, ये जो एक्स है ये किसके बराबर है, ये एच प्लस कैपिटल एक्स, यहाँ पर आइए, ये आपका पूरा वाई कितने किसके बराबर बन रहा है, ये के प्लस वाई। नया coordinate system एक्स और वाई है, तो नया coordinate system निकालने के लिए आप क्या करेंगे, इसको यहाँ ले जाइए, एक्स माइनस एच हो जाएगा, इसको यहाँ ले जाइए, कैपिटल वाई हो जाएगा, वाई माइनस के। तो नया coordinate system कैसे बना आपका, एक्स माइनस एच करके और वाई माइनस के करके, राइट। तो नया coordinate system निकालने का तरीका ये है, मैं आपको एक इसका एग्जाम्पल बताऊंगा। इसका एग्जाम्पल कुछ इस तरीके से है कि at what point the origin is shifted, किस जगह पे ओरिजिन शिफ्ट की जाएगी, if the coordinates of a point four five becomes three minus three nine. यानी जो यहां पर सवाल था कि ऐसा क्या हम at what point origin is shifted, origin को हम ऐसा कैसे शिफ्ट करें, किस जगह पे शिफ्ट करें, the point four five becomes minus three nine. मतलब जो पहले ये तीन और नौ था, जो एक्स और वाई तीन और पहले जो आपका चार और पांच था वो आ, वो बन जाएगा थ्री और माइनस नाइन, ठीक। चार और पांच आपका थ्री और नाइन बनना चाहिए। इस तरीके से आप बताइए कैसे coordinate system चेंज हुआ। इसका मतलब फिर से आपको समझाता हूं, सवाल यह है कि at what point the origin is shifted if the coordinates of a point four five becomes minus three nine. ये एक्स क्या है, कैपिटल फोर, वाई क्या है, कैपिटल फाइव, कैपिटल एक्स क्या हुआ फिर, नेक्स्ट क्या बन गया, माइनस थ्री थ्री बनना चाहिए और कैपिटल वाई आपका नाइन बनना चाहिए। अब आपके पास तो फॉर्मूला है x equals to capital X plus H और y equals capital Y plus K, यहाँ रख दीजिए इसमें, ये आपका फोर बराबर माइनस थ्री प्लस एच हो जाएगा, यहाँ पर आपका फाइव बराबर नाइन प्लस के हो जाएगा। इससे आपको एच मिल जाएगा सेवन और के मिल जाएगा आपका माइनस फोर। मतलब ओरिजिन को आपको कितना शिफ्ट करना पड़ेगा, ओरिजिन को शिफ्ट करना पड़ेगा सेवन और माइनस फोर पे। तो ये जो पुराना जो ये जो कोऑर्डिनेट कोऑर्डिनेट था पहले का, वो नए coordinate system में चेंज हो जाएगा। तो यही बात है आपके किसकी, शिफ्टिंग ऑफ ओरिजिन की।
तो ये बात हुई हमारे brief review of Cartesian system of rectangular coordinates की। अब हम लेंगे क्वेश्चन और आंसर यानी सॉल्यूशन लेंगे। तो शुक्रिया, मेहरबानी आप सभी की।